हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है एम के एकेडमी में। मैं बोल रहा हूँ महेश सिंह और आज हम पढ़ाने जा रहे हैं आपको परसेंटेज। परसेंटेज बोले तो प्रतिशतता का भाग ए है, क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि हमें डिफरेंट टाइप पर देखे गए हैं। तो मैं आपको यानी भाग वन, भाग सेकंड और भाग थर्ड तीनों इसी हफ्ते में करा दूंगा। ओके दोस्तों, तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एम के एकेडमी को, और बेल दबाइए नई नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं कि कुछ नोट्स हैं जो कि मैंने बेसिक ट्रिक, जैसे कि आप थर्मिल पर देखा होगा कि सुपर फास्ट ट्रिक ट्वेंटी ट्वेंटी, तो इस ट्रिक को देखते हुए मैं आपको बहुत ही बेहतरीन ट्रिक यानी एक देसी भाषा में आपको ये ट्रिक बताने जा रहा हूँ। और देखिए, देसी भाषा को मैं वीडियो बना बनाकर अमित भड़ाना जैसे आदमी टॉप पर पहुंच गए, तो हम देसी भाषा में पढ़ाकर मैथ में क्यों टॉप पर नहीं पहुंचना चाहेंगे। ओके, तो जल्दी जल्दी क्या है, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। चलते हैं हम नोट्स की तरफ। नोट्स हमारा क्या कहता है, इसमें नोट्स ये है कि रुपया, अगर क्वेश्चन में रुपया, पैसा, वाट, अंक या संख्या, वजन, आयतन, चाल, दूरी या छलांग ऊपर अंश में होते हैं, यानी हम उन्हें ऊपर की तरफ लिखेंगे यानी अंश में, ठीक है। इनसे संबंधित अंतर या प्रतिशत का अंतर नीचे लिखेंगे और ज्ञात करने वाली संख्या से गुणा करते हैं। जो चीज़ दी गई है उससे हम भाग करते हैं और पूछी हो तो गुणा करते हैं। जैसे कि इसमें देखा है, जैसे कि कोई चीज़ लगाई हुई है परसेंटेज में तो उसमें हंड्रेड की मल्टीप्लाई करेंगे, और किसी चीज़ को हटाना हो तो हंड्रेड की डिवाइड करेंगे यानी भाग करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। ओके, और इसमें क्या है, अगर कहीं जोड़ या घटाने की बात आती है तो ऊपर हमें परसेंटेज रखना है और नीचे हंड्रेड प्लस माइनस यानी जो भी हो, फिर परसेंटेज गुणा हंड्रेड से कर देनी है, तो क्वेश्चन हमारे हो जाएंगे। ये जो है इसको एक बार दिमाग में अपने या नोट्स में लिख लेना कि रुपया, पैसा, वाट, संख्या के वजन, चाल, ऊपरी को हम क्या है अंश में लिखेंगे, और हम अभी आपको क्वेश्चन में करके बताते हैं। आज के क्वेश्चन बहुत ही बेसिक हैं और जो कि आए हुए हैं हर एग्जाम में। तो चलते हैं क्वेश्चन की तरफ।
ओके दोस्तों, कॉपी पेंसिल ले लीजिए और आंसरों का जवाब दीजिए। ओके, चलते हैं। क्वेश्चन है मेरे प्यारे दोस्तों, 18 का कितने प्रतिशत 36 है? 18 का कितने प्रतिशत 36 है? 18 का। अभी हमने जो पूछा था वाट संख्या जो भी पूछता है उसे क्या है हम ऊपर रखते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे, इसका बेसिक तरीका बिल्कुल ही आसान है। जितने की वो प्रतिशत पूछ रहा है 36%, उसको क्या है आप ऊपर रख दीजिए, ठीक है, और अपॉन में 18 का, कितने का पूछ रहा है 18 का, ठीक है, और गुणा कर दीजिए 100 की, ठीक है। अब इससे आप काट लीजिए, 18 से काटोगे तो 18 दूनी 36 होता है, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। 18 दूनी कितना होता है 36, यानी 18 टू जा 36, तो 2 बार कट गया और इस दो की मल्टीप्लाई हो जाएगी 100 में, तो ये हमारा कितना आ जाएगा दो हज़ार दो सौ, सॉरी दो सौ आ जाएगा दोस्तों। तो हमारा ऑप्शन कौन सा है बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। आसान से आसान सवालों से हमने स्टार्ट करी है प्रतिशत, और धीरे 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 हार्ड की तरफ हम ले जाएंगे। और वो क्वेश्चन है जो आए हैं, ये क्वेश्चन भी हमारे ssc या Railway में ये क्वेश्चन ज़रूर पूछ लेता है इस तरीके का, और हम पे क्या एन मौके पे होता नहीं है कि हाँ कैसे करना चाहिए था। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक करें और शेयर करते रहें। क्वेश्चन सेकंड हमारा 3 किलो का कितने प्रतिशत 12 ग्राम होगा? 3 किलो का, 3 किलो आप जानते हो 12 ग्राम होगा, तो हमारा क्या है ये हमारा कितना है 12, जैसे कि हमने पिछले क्वेश्चन में करा है मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसे ही इसमें करेंगे। 12 को क्या है हमें ऊपर रख लेना है, ठीक है, और नीचे कितना है हमारा 3, 3 रख लिया। ऊपर हमारा जब ये ग्राम में है तो हम किलो को भी चेंज कर देंगे। जब हम किलो को चेंज करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों तो 1000 यानी 1000 होते हैं। 1 किलो में कितने होते हैं 1000 ग्राम होते हैं। ओके दोस्तों, ये हमें पता होना चाहिए 1 किलो में कितने होते हैं 1000 ग्राम, और 3 किलो में क्या होंगे 1000 की मल्टीप्लाई कर देंगे तो 3000 आ जाएंगे, ठीक है। और फिर ये गुणा कर देंगे कितने की 100 की, 100 की गुणा हो गई, सीधी सीधी बात है। 1 2 2 0 से 2 0 खत्म हो जाएंगी, ठीक। और अब क्या है ये हमारा, जैसे कि ये हो गया कितना बचा बारह बट्टे तीन धाम तीस, तीस आ गया। इसको देख लीजिए किससे कट रहा है, ये हमारा, ये हमारा छः से कट रहा है, ठीक है। छः से काट लो, छः दूनी बारह और छः पंजे तीस, तो ये हमारा कितना आ गया, दो पं दो बटे पाँच होगा। ओके दोस्तों, यही हमारा क्या है, आंसर होगा। ओके, वीडियो को लाइक जरूर मारें। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि एक व्यक्ति की मासिक आय का बारह परसेंट बचत करता है। कोई भी व्यक्ति है या अपने घर के मेंबरों को ही मान लीजिए, जैसे आपके फादर की आय कितनी भी हो मगर वो क्या है, बारह परसेंट यानी ट्वेल्व परसेंट बचत करते हैं। यदि उनका मासिक खर्चा यानी महीने का खर्चा उन्नीस हज़ार तीन सौ साठ रुपये है, उन्नीस हज़ार तीन सौ साठ रुपये है, तो मासिक आय उनकी कितनी होगी, कितनी होगी मेरे दोस्तों? इसको कैसे करते हैं, जो भी उसमें देता है वो खर्चा वर्चा सबको क्या है हम ऊपर रख देते हैं, ऊपर रख दिया, ये कितना हमारा उन्नीस हज़ार तीन सौ साठ, ठीक है, अपॉन नीचे क्या है, बारह परसेंट की बचत करता है। बचत कर ली उसने हंड्रेड परसेंट में से, पूरी हमारी जो सैलरी की क्या था हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट में से उसने बारह परसेंट की कर ली बचत, बारह तो वो हो गया और बचा कितना एट्टी एट, हंड्रेड में से जब बारह घटेगा तो कितना आ गया एट्टी एट आ गया। एट्टी एट आने के बाद में गुणा हंड्रेड की, अगर इनको आप काटोगे और कुछ करोगे तो इसका आंसर हमारा क्या आएगा मेरे प्यारे दोस्तों, बाईस हज़ार आंसर आएगा इसका, क्योंकि उनकी मासिक आय जो आपके घर के मेंबर हैं या फादर की आय बाईस हज़ार रुपये थी, जो कि बारह परसेंट वो बचत कर रहे थे और उन्नीस हज़ार तीन सौ साठ रुपये वो खर्च कर रहे थे। ओके, ये थोड़ा सा काम आप काट पीट करिए तो बाईस हज़ार ही इसका आंसर आएगा। ओके दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देखो ये क्वेश्चन भी आता है, और चीनी के मूल्य में दस परसेंट की कमी करने पर खपत कितनी बढ़ा दें कि खर्चा ना बदले। आए दिन चीनियों के दाम यानी कम या अधिक होते रहते हैं, तो हमें क्या है, कोई भी घर की चीज़, हम कोई भी घर का मटेरियल खरीद रहे हैं तो उसमें क्या है दस परसेंट की कमी, चीनी के मूल्य में दस परसेंट की कमी हो गई, तो खपत कितनी बढ़ा दें कि खर्चा का कोई बदले नहीं, खर्चा कोई नहीं बदले। इसको कैसे करते हैं, अगर आपको आता है तो कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए जल्दी से, नहीं तो हम आपको करा रहे हैं मेरे दोस्तों। ठीक है, कितने की कमी है, दस की, तो वो हमने क्या है टेन लिख लिया ऊपर। ठीक है, कमी, ठीक है, और हंड्रेड में से दस जाएगा तो नाइन्टी, और मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड की। बस इस तरीके से आपको क्वेश्चन रखना है। ऊपर जो परसेंट की कमी हो रही है वो तो हमने रखी है ही, कमी कितने में से हो रही है, नाइन, हंड्रेड में से, तो वो कितना बचा नाइन्टी, तो नाइन्टी हमने नीचे रख लिया। कमी हो रही है कितने की, दस की, तो नाइन्टी रख लिया। ओके, अब इनको क्या है, काट पीट दीजिए, वन जीरो से वन जीरो कट गई, तो ये हमारा कितना आ गया हंड्रेड बटे नाइन। अगर हंड्रेड बटे नाइन का आप भाग दोगे तो नौ एकम नौ, फिर टेन हो गया, नौ एकम नौ, एक बचा और नीचे वन नाइन, यानी ग्यारह सही एक बटे नाइन आंसर आ गया मेरे प्यारे दोस्तों, ग्यारह सही एक बटे नाइन आंसर आ गया। ओके, तो इसका ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, ये था कमी का क्वेश्चन। अभी खर्च का भी करा रहे हैं, घबराइए मत ना, और कमेंट बॉक्स में आप अपना आंसर दीजिए। और इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं, एम के एकेडमी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल दबाइए नई नोटिफिकेशन पाने के लिए। ओके, वीडियो को लाइक करें और शेयर करते रहें। ठीक है जी, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है मेरे प्यारे दोस्तों, आलू का मूल्य दस परसेंट वृद्धि करने पर, भाई आलू के मूल्य में दस परसेंट की वृद्धि हो गई, करने पर खपत कितनी कम कर दें कि खर्चा ना बदले। उसमें क्या थी, कमी हो रही थी, इसमें क्या थी, वृद्धि हो रही थी। अभी दोनों क्वेश्चन जब हो जाएंगे तो दोनों आपके समझ में आ जाएंगे। ओके, तो घबराने का नहीं, क्या करते हैं देखिए, अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में जल्दी बताइए। और चलते हैं, वृद्धि कितने की हो रही है मेरे प्यारे दोस्तों, टेन, ऊपर रखा हंड्रेड में टेन और जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा वन हंड्रेड टेन, यानी एक सौ दस हो गया। दस होने के बाद में हमें क्या करना है, हंड्रेड की मल्टीप्लाई और कर देनी है, क्या नहीं, परसेंट निकालनी है तो ठीक है। तो क्या है, जैसे उसमें करा था जीरो से जीरो काट दिया तो हमारा कितना हो गया सौ बटे ग्यारह। ठीक, तो अब इसमें क्या है, ग्यारह से इसको काटेंगे तो ग्यारह निम निन्यानवे, एक बचा और ग्यारह, तो ये कितना आ गया नौ सही एक बटे ग्यारह आ गया। कितना आ गया मेरे प्यारे दोस्तों, एक सही नौ सही एक बटे ग्यारह इसका आंसर हो गया। ओके, अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो तो वीडियो को लाइक जरूर मारिए मेरे प्यारे दोस्तों। ठीक, आ गया समझ में।
ठीक है जी, इसमें ये है भाई मेरे प्यारे दोस्तों, दस तो हमने ये ऊपर रख लिया ही, वृद्धि हो रही है तो यहाँ हम 110 रखेंगे। अगर यहाँ कमी आ जाती तो हम यहाँ कितने लिख लेते, 90 लिख लेते, कितने 90। और सीधे सीधे ये क्या है, 100 से मल्टीप्लाई, यानी परसेंटेज निकालते हैं तो 100 से मल्टीप्लाई करनी ही पड़ती है। ओके दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगर आपका क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो तो लाइक करें। क्वेश्चन ये है हमारा कि राम की ऊंचाई श्याम की ऊंचाई से 20% कम है। राम की ऊंचाई श्याम की ऊंचाई से 20% कम है, तो श्याम की ऊंचाई राम की ऊंचाई से कितनी ज़्यादा है? ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन आया हुआ था 2016 में भी आया है और ये 18 में भी आया है ssc में। ठीक है, एमटीएस और सीएचएसएल में ये क्वेश्चन आया हुआ है। ओके, तो इसमें सीधा सीधा क्या है, बहुत ही आसान बिंदास करके बताइए और जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स में क्या आंसर है। राम की ऊंचाई श्याम की ऊंचाई से 20% कम है, तो श्याम की ऊंचाई राम की ऊंचाई से कितनी ज़्यादा है? ठीक है, चलो करके बताते हैं कितनी है, कितनी कम है, 20, 20 अपॉन 100 में से कितनी कम है, 20, तो 18 इंटू 100। ठीक है, 100 हो गया, 0 से 0 कट गई, दो चौक आठ, चार बार कट गया। अगर 4 से हम 100 को काटते हैं तो कितना हो जाएगा, सौ बटे चार को हम काटते हैं तो 4 से काट दे, चार दूनी आठ, दो बच्चे और चार पंजे बीस, कितना आ गया 25। कितनी ज़्यादा है, 25%। ओके दोस्तों, ये हमारा क्या है, आंसर हो गया। तो ऑप्शन हमारा सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कमेंट में बताते रहिए आंसर। ओके, एक आयत की लंबाई में 10% वृद्धि करने पर चौड़ाई कितनी कम कर दें कि क्षेत्रफल में कोई प्रभाव ना हो, कोई प्रभाव ना हो मेरे दोस्तों। तो इसमें क्या करते हैं, वैसे ही 10% की इसमें वृद्धि करा रहा है तो 10 तो ऊपर आ जाएगा, नीचे आ जाएगा 110। कितना आ गया 110 और गुणा 100 कर देंगे। इस जीरो से ये जीरो कट गया हमारा, तो ये हमारा कितना आ गया सौ बटे ग्यारह। ठीक है, इसका करेंगे तो नौ सही एक बटे ग्यारह आ जाएगा, नौ सही एक बटे ग्यारह आ जाएगा। तो ये हमारा क्या है, आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों। ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन आए कि आयत और लंबाई की वृद्धि की चौड़ाई परसेंटेज पूछता है तो इस तरीके से करते हैं। अगर आप सोचोगे भाई ये सवाल तो एडवांस का, मगर उसके चक्कर में आप फॉर्मूले लगा के और कुछ कर दें, मगर वो उससे भी हो जाएगा, मगर इससे भी हो जाएगा। ये बेस्ट तरीका है, बेस्ट ट्रिक है ये हमारी। ठीक है, तो ये हो गया हमारा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वीडियो को लाइक करें और शेयर। रमेश के वेतन में 20% वृद्धि हो गई, खर्च कितना कम करे कि लाभ हानि में कोई परिवर्तन ना हो। लाभ हानि में ना तो उसे लाभ हो और ना ही उसे हानि हो, इस तरीके का परिवर्तन करे, मगर उसकी सैलरी में क्या है, 20% की वृद्धि हो गई है। जब हो गई है तो भाई 20 तो ऊपर आ गया हमारा और नीचे कितना हो गया हमारा 120, 100 में जोड़ दिया। अगर वृद्धि करता है तो हम 100 में जोड़ देते हैं, अगर कमी कहता है तो उसे हम क्या है 100 में से घटा के वो नीचे लिख देते हैं और सीधी सीधी मल्टीप्लाई कर देते हैं 100 की। हो गई, एक जीरो से एक जीरो हमारी कट गई, दो से बारह कट जाता है छः बार, और छः से हंड्रेड को काटेंगे आप तो ये कितना है हंड्रेड अपॉन सिक्स, इसकी मल्टीप्लाई करोगे आप तो ये आ जाएगा आपका सोलह सही चार बटे छः। ठीक है, सोलह सही चार बटे छः, इसको भी काटो दो से ये कट जाएगा तीन से। ठीक है, या क्या करो मेरे प्यारे दोस्तों, इसको आप यहीं काट दीजिए, ये दो से काट दो इसको पहले तो, ये दो से कट जाएगा, दो पंजे दस जीरो, और ये आ जाएगा दो तिया छः। ठीक है, तो ये आ गया पचास बटे तीन। अगर तीन से हम इसे काटेंगे तो भाई देखो तीन एकम तीन, ठीक है, दो बचा, और तीन छिंग अठारह, ठीक है, ऊपर दो नीचे तीन, उससे भी यही आएगा और जो हम पहले कर रहे थे उससे भी यही आएगा। सोलह सही दो बटे तीन, वो उसका लाभ हानि यानी खर्चा कितना कम करे वो इतना कम करेगा, ना तो उसे लाभ होगा, लाभ होगा ना ही उसे हानि होगी, कोई परिवर्तन नहीं हो पाएगा उससे। तो ये हमारा क्या है आंसर हो जाएगा। ऑप्शन हमारा कौन सा है, बी, बी बिल्कुल हमारा करेक्ट हो जाएगा। ओके दोस्तों, आज की ये थी हमारी फर्स्ट वीडियो परसेंटेज की भाग वन, और आगे और क्वेश्चन आपको पार्ट सेकंड में मिलेंगे, पार्ट थर्ड में मिलेंगे। इसके हमको क्या है तीन पार्ट कराने हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक मारिए और शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल दबाइए नई नोटिफिकेशन पाने के लिए। ओके दोस्तों।
ओके दोस्तों, और कोरोना वायरस चल ही रहा है, अपने घर में रहें और अपनी पढ़ाई पर फोकस करें ज़्यादा से ज़्यादा, और अपनी पढ़ाई को बिल्कुल ही एक डीपली तरीके से लीजिए और पढ़ते रहिए। इन छुट्टियों का थोड़ा फ़ायदा उठाएं, क्योंकि आने वाले जब ये लॉकडाउन ख़त्म हो जाएगा तो एग्ज़ाम बहुत ही होने को जा रहे हैं, तो इसलिए अपनी पूरी पक्की तैयारी करें, ठीक है। और घर से बाहर ना निकलें, सेफ रहें और घर में ही रहकर पढ़ाई करें प्यारे मेरे दोस्तों, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.